नवसकात दोस्तो उद्य किसी का भी अन्चानक नहीं होता है सूर्वी देरे देरे निकलता है और उपर उठता है नवसकात दोस्तर आधिरादी स्वागत आप सभी का अपने यूटुब चैनल गीता का रासी पन में आज हम पात करने जारे सिंग रासी वालों की सिंग रासी वालों को 24 अगस्त दिन सनवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किनकी च्योंसापतर रहना होगा और सिंग रासी वालों को आने वाले समय में वे कौन कौन सी गुसकवरी मिलने वाली है तो दोस्तो आई अगर दोस्तो आपकी वी सिंग रासी है तो इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तो आपको आने वाली नोटिफेकर सा मिल सकेंगे दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचांकी 24 अगस्त दुए 24 दिन सनवार आज की देती पंचेमी और छटी आज का नचत्र असूर नचत्र पच्छ चैदा किष्ण पच्छ आज सुर उतर होगा सुबह 5 बज के 55 मिनट पर और सुर असूर अस्तो होगा सम 6 बज के 50 मिनट पर दोस्तो आज का सुब समय है दुपर 12 बज के 58 मिनट से दुपर 1 बज के 33 मिनट पर रहेगा दोस्तो आज आपको सुकर करना चाहते हैं तो आप इस समय करें आपके लिए सुब होगा साती आपको बताएं आज का असुब समय है सुबह 9 बज के 9 मिनट से सुबह 10 बज के 14 मिन आगी जानते हैं तो दोस्तों आज आप केल कुद में हिस्सा ले सकते हैं जो आपको तंदर से बना रखेगा आकास में मुनाफिय या सट्टे वाजी की जरिये आर्तिक हाला सूद्रस्ट होंगे आज के दिन बिना कुछ खास किये आप आसानी से लोगों का त्यान अपनी और कामयाब रहेंगे प्यार मौपति के नर्जरिये से बहत्रिये देना हैं प्यार का मज़ा चकते रहें कामकाजी के सिल्सर में आपकी ऊपर आज जिम्मेदरियों को बुझ बढ़ सकता हैं आपकी संप्रेडर अथा कमु एकेसन की चमता प्रवाफ सालिश सावित होगे अपन लिए सामान से बहतर बहतिन देने वाला है परंतु आपको हर प्रकार के आकस्त करने वाले किसी भी तरह के जोगम भरेव कामों से आपको बचके रहने की सला दे जाती है इसलिए उचे सला से अपना नेविस करें और मुनाफ़ा अरजित करते हुए जीवन में तरक्की करने देजिए कि आप आज क्या करेंगे और क्या नहीं तब ही आप खुद को कुछ रख पाएंगे केरियर में वैतर करने के लिए आज आपको खुद को हर प्रकार से सभी तरके नकारातम बेत्यारों से दूर रखने की जरूरत होगी अन्नता यह नकारातम विचार आपको बिरमित करते हुए आपको अपने लच्चे से दूर कर सकते हैं जिससे आपको आने वाले समय में बहुत परिसानी हो सकती है तो इस थोराण आपको अपने ग्यान की मदद से वैतने विकल प्राप्त करने में अपार सफलता मिलने के योग बनते वो दिखाई दे रहे हैं साथी साथ आपको बताएं आज के दिन आपके लिए वैसे ठीक है आज के दिन खास करके देखिए इनकम के नए सुरूत मिलेंगे अगर आप अब बिवावित हैं तो बिवाव की बातें आपके घर पे चल सकती हैं परवार का माहौल बढ़िया रहेगा नई प्रोजक्टिक लॉंच करने के लिए भी आज का दिन बढ़िया देने आप जिस भी कार को हाथ में लेंगे वो कार जल्द से जल्द पूरा भी करेंगे काम है भी भरा दिन है लेकिन मैनत करनी होगी और संतान के तरब भी थोरा सा ध्यान बनाए रखें तो उत्तम होगा जो ब्यापारी भाई है आज लाव की संभावना है नौकरी में सुकून के साथ आज किसी बरिष्ट ब्यक्ति का सपोर्ट भी आज आपको मिलेगा यदि आपका कोट में कोई काम अटका हुआ है तो कोट के चेरे की काम बनेंगे आज पूजा पाट में मन लगेगा अगर आज आप गर से कहीं बहार जा रहे हैं तो आप अपने बहान को चरह साब्दानी से चलाएं आपके लिए सई होगा अध्यात में एक रूची है लेकिन चोट चपेड से थोड़ा साब्दा रहिए अपने स्वास्ता का ध्यान रखें और दिनी की सुरुवात योग एक्सरसाइज से करेंगे तो आपके लिए उत्तम होगा आज कोई भी कार बहावना वे भेकर ना करें आज बिवेक से दिमाग से कार करें आपको लाग होगा मान सम्मान बढ़ेगा और प्रिसनता भी बढ़ेगी साथी आज के दिन गर परवार में किसी बात को लेकर हलके बुल के बिवाद हो सकते हैं दिन के सुरुवात में ध्यान लखिए गरी की विवस्ता हाला के ठीक है साथी जो बिद्धारती हैं आज आपका कोई रेयल्ट है तो पड़ाम आपके पच्च में आ सकते हैं आज के दिन बेवेजे के चीजों में आप समय नष्ट मत कीजिए वना धन और समय दोना ही आपका खराप होगा बाद में इस वात के लिए आपको पच्चाबा होगा इसलिए पड़ाई लिकाई पे फोकस बनाए रखें और बेवेजे की चीजों में अपना समय बरवात ना करें साथी साथ जो ब्यापारिक भाई हैं उन्हें थोड़ी बहुत चुनोती हैं लेकिन बेवसाइक विकास के लिए अगर आप खर्च करते हैं तो बविस में आपको अच्छे पड़ाम भी आपको प्राप्त हो सकते हैं साथी सुधाएं गिरस्त जीवन पर भी आप थोड़ा ध्यान दें और साथी वह किसी भी तरह उन्हें खुश करने में कोई कसर मत चुड़िए क्योंकि उनको प्रिस्तन रखना यानि खुद को ही पसंद रखना है साथी आज की दिन किसी खास व्यक्ति बिसेश से नाराज की आपको मिल सकती है इसका भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है और पुराना अगर कोई स्वास्त की परेशानी है तो थोड़ा सा अपना खया रखी थोड़ी बहुत आज बेवजय की पागदर हो सकती है किसी व्यक्ति की बिभार से आज आपको थोड़ी आप प्रसंता मिल सकती है लेकिन कोई विकार अगर जल्द वाजी में आप नहीं करते हैं तो बहुत हरत तक मुश्कलों से आप बचे रहेंगे बिदेश में रह रहें किसी भी परिजन से आपके कॉल की जरिये कोई सुप सूचना आपको मिल सकती है और तरक्की के मारग में आ रही वाना है साफ्त हो जाएंगे बच्चों को लेकर अगर उने की पड़ाई लिखाई को लेकर कोई चिंतित दे तो बो भी आज समाप्त होगी आपको किसी काम के पूरा होने से जो समस्याती वो बहुत हद तक समस्या समादान में बदल जाएगी हाला कि आज धन तो आ रहा है और बहुत सारी आपके मुझके समात्वी होगी आज देखा जाए तो आज आज आपको छोटी मुती यारत्रा भी कर सकते हैं दोस्तो अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आज की जानते हैं तो दोस्तो अगर हम सिंगल जातों की बात करें तो आज प्यार का अदवुद ऐसास आपको इस समय हो सकता है कोई रोमेंटिक फिल्म देखते हुए आप नायक नायका में अपने लम मेट को देख सकते हैं इस रासी के जातक खुरकर अपने लम मेट का प्यार लोटाएंगे यदि आप अपने प्रेम या प्रेम का से दूर रहते हैं तो गंटों उनसे फोन पर बात करके आज करतें आप गुजार सकते हैं और आपका कोई बिर्पित लिंग दोस्त आपके समझे अपने प्यार का इजहार करे या आपको अपने प्यार का संके देते हुए नए रिष्टे के सुरुवात करने के लिए वह पहली कदम बढ़ाए ऐसे में आपको भी यदि वो पसंद है तो आप अपने दोस्ति में प्रकानता को बढ़ात वे रोमेंस का पूर खिला सकते हैं और उन्हें अपने राय बता सकते हैं साथ ही साथ अगर ब्याई जातकों के लिए यह समय समाने से उत्तम रहेगा हाला कि बीच वेच में थोड़ी बहुत काना सुनी जीवन साथी के साथ समब हैं परंतु कई सब गुरहें के दुरस्ति आपकी इस काना सुनी में भी रस गोलते हुए कार करेगी जिसके कार आपके रिस्ते पर कोई भी नकारतम प्रवाब नहीं पड़ेगा और कुछ जातकों के जीवन में कई एम मुद्दों को लेकर आज जीवन साथी से आपकी अच्छी बात्चीत हो सकती है जिससे आपको महसूस होगा कि आप दोनों में कितना प्यार है आपसका ये पिरिम आपके रिस्तों को नयापन देगा और यदि आप संतान की चाम है थे तो इस तोरान आपको अपने दामपती जीवने बिरद्धी करने भी सफलता मिल सकती है दोस्तों अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की आपका स्वास्त कैसा रहेगा आई की जानते हैं तो दोस्तो, आज आपको अपने स्वास्त कावई बिश्य सुरूप से ध्यान रखना होगा, क्योंकि अध्यामतिमिक सोच और चिंताओं के कारण आपका स्वास्त बिखर सकता है, साथी साथ, पेट से संबंदित कोई समस्य आज आज आपको परिशन कर सकती है, इसलिए आज नेगेटिब बिचारों सो दूर रहें, सोचने समझने में आप अपने समय व्यर्थ बर्वास कर सकते हैं, दोस्तो, आप अपने स्वास्त को और भी अधिक अच्छा रखना चाते हैं, तो आप अपने खान पाना के ध्यान रखाएं, और रोजाना योगा बैजाम करते रहे नवस्का दोस्तो राधरादे, दोस्तो, अगर आप अमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो इसे सस्कार जरू करें, और साथे साथ बेल आइकन और पर दवाएं, ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिल सकें